और ले दे के network में यही कोशिश की है कि आपको जो इंपॉर्टेंट वोल्टेज हैं उनको मैं आपको बताऊं कि आपको ये सारे इंपॉर्टेंट वोल्टेज चेक करना है।
मैं वोल्टेज बताता हूँ।
तो दोस्तों इस कैपेसिटर पे अगर मैं बात करूंगा आपको मिलेगा यहाँ पर चार वोल्टेज जो कि यहाँ पर वीपीएच आएगा, ठीक है। तो इस कैपेसिटर पे आपको चार मिलना चाहिए, नहीं तो इस आईसी पे इनपुट नहीं जाएगा। और इस क्या वाले कैपेसिटर पे जहां पर मैं बोल रहा हूं और यहां पर आपको चेक करना है 2.8 वोल्टेज।
और ये कैपेसिटर है
सो ये दिमाग में ध्यान रखिएगा, सिम लगाना है, फोन को ऑन रखना है और इस कैपेसिटर के एक छोर पे आपको 1.0 वोल्टेज ध्यान देना, 0.9 और 1.0 वोल्टेज।
और इतना वोल्टेज।
और अगर मैं बात करूं यहां पर और इस रजिस्टर में अगर WTR के वोल्टेज देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेगा ये तीनों पैड आगे जाकर ज्वाइंट हो रहे हैं और ये आगे जाके किस तरह से ज्वाइंट हो रहे हैं, एक रजिस्टर के थ्रू।
तो आप अगर मैं बात तो आपको इस कैपेसिटर रजिस्टर
और ये पे 1.7 वोल्टेज देखने को मिलेगा। तो आपने इन दो कैपेसिटर पे पीएफओ के एक इनपुट वोल्टेज चेक करना है जो कि है एक चार मार्केट में बहुत ज़्यादा है, जो network no service की जिसमें प्रॉब्लम आ रही है।
अब Redmi 8 है, अभी वोल्टेज है 1.7,
अगर दोस्तों अगर आपको no service आ रहा है तो आप इन इन पॉइंट पर ये वोल्टेज जरूर चेक करना, क्योंकि ये वीडियो डेडिकेट इसके लिए है। मैं कोशिश करूंगा वीडियो को छोटा बनाने के लिए, पर इन्फॉर्मेशन ज़्यादा दूंगा।
क्योंकि आज मैं बात करूंगा
सो WTR की आज मैं बात करूंगा, पीएफओ की आज मैं बात करूंगा, एपीटी की आज मैं बात करूंगा, डीआरएस की आज मैं बात करूंगा, एसपीडीटी। मतलब बेसिकली इतनी एक दो तीन चार पांच पांच आईसीओ की आज मैं बात करूंगा और इनके वोल्टेज बताऊंगा कि बेसिकली आपको कहां पर एग्जैक्टली कितने वोल्टेज चेक करना है। एटलीस्ट आपको एक पॉइंट मिल जाएगा कि हाँ भाई मुझे यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहे हैं, अब मुझे इसकी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट पूरी करनी है। सो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने वाले हैं। और दोस्तों अगर ऐसा ही कुछ और ज़्यादा सीखना है, इससे भी ज़्यादा, तो हमारे इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लीजिए। आज ही हमारे को कॉल लगाइए और हमारे अगले महीने की बैच को बुक कर लीजिए। ऑलमोस्ट हमारी अगले महीने की दोस्तों बैच बुक हो चुकी है, सिर्फ और सिर्फ Limited Seat हमारी बची हुई है। हम बहुत लिमिटेड लोगों को पढ़ाते हैं।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अगर आप ये वीडियो छोड़ देंगे या स्किप कर देंगे सो मे बी मेरे को नहीं लगता है कि शायद आप network को समझ पाएँ। दोस्तों यूट्यूब में मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से किसी ने वीडियो बनाया होगा या बना रहे होंगे। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो फ़ायदा आपका होगा, क्योंकि अभी आने वाले समय में आपको ऐसे वीडियो बहुत सारे मिलने वाले हैं। डेली मैं आपको कंटेंट डालूंगा। आपने बहुत सारे लोगों के वीडियो देखे होंगे जिसमें वही सारी चीज़ें हैं, एक जगह बस बता देना, मतलब नॉर्मल तरीके जो हर लोग बता रहे हैं, कोई डिफरेंट नहीं, कोई हटके नहीं और कोई डीप लेवल पे नहीं। सो आपको ये सब मिलेगा Devratn Agrawal के चैनल पे। सो दोस्तों आज मैं क्या बात करने वाला हूं, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं network वोल्टेज चेक। आज मैं आपको बताऊंगा पर्टिकुलर एक फोन के अंदर कहां कहां आपको कौन कौन सा network वोल्टेज चेक करना है। आज जो मैंने मॉडल लिया है वो है रेडमी का 8A।
दोस्तों अगर आपके पास Redmi का 8A है और अगर आपको network में फंस रहे हैं, सो आप मैं आपको बताऊंगा जगह जगह पे स्क्रीनशॉट ले लेना कि कहाँ कहाँ आपको network चेक करना है।
तो दोस्तों आज मैं
जो फोन ले रहा हूँ वो है Redmi का 8A और Redmi का 8A में अगर आपको कहीं फंस रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा होगा। और ये वीडियो अगर Redmi का 8A भी नहीं है, कोई और दूसरा मॉडल है, तो आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि आपको कहाँ कहाँ वोल्टेज चेक करना है। क्योंकि आज मैं बात करूंगा WTR की, आज मैं बात करूंगा PFO की, आज मैं बात करूंगा APT की, आज मैं बात करूंगा DRX की, आज मैं बात करूंगा SPDT। मतलब बेसिकली इतनी एक दो तीन चार पाँच पांच आईसीओ की आज मैं बात करूंगा और इनके वोल्टेज बताऊंगा कि बेसिकली आपको कहां पर एग्जैक्टली कितने वोल्टेज चेक करना है। एटलीस्ट आपको एक पॉइंट मिल जाएगा कि हाँ भाई मुझे यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहे हैं, अब मुझे इसकी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट पूरी करनी है। सो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने वाले हैं। और दोस्तों अगर ऐसा ही कुछ और ज़्यादा सीखना है, इससे भी ज़्यादा, तो हमारे इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लीजिए। आज ही हमारे को कॉल लगाइए और हमारे अगले महीने की बैच को बुक कर लीजिए। ऑलमोस्ट हमारी अगले महीने की दोस्तों बैच बुक हो चुकी है, सिर्फ और सिर्फ Limited Seat हमारी बची हुई है। हम बहुत लिमिटेड लोगों को पढ़ाते हैं, हम 40-50 लोगों को इकट्ठा करके नहीं पढ़ाते हैं। हमारी जो लिमिटेशन होती है वो 20 से 25 लोग ही होते हैं। सो बिल्कुल आइए, और ये वादा करता हूं कि 4 दिन का फुल बैकअप इस तरीका कि पैसे वापस ले जाओ। अगर आपको चौथे दिन बाद भी ऐसा फील हो कि भाई मेरे से आईसी नहीं लग रही है या मेरा इनको समझ में नहीं आ रहा है या ये उस लायक नहीं है, तो आप अपना पूरा की पूरा पैसा अपनी जेब में रखो, यहाँ से चले जाओ बड़े सम्मान के साथ, कोई दिक्कत नहीं, हमें कोई गिला नहीं। पर आज तक ऐसा हम किसी के साथ होने नहीं देंगे, क्योंकि हमारी जो पढ़ाने की स्ट्रेटेजी है और जो हमारा सिलेबस है दोस्तों वो एक नंबर है, अलग लेवल पे है। आप पहले दिन आओगे ना तो आपको लगेगा कि मैंने यहाँ एक साल आने, मैंने गलती कर दी कि मैं एक साल पहले यहाँ आ जाता तो शायद आज कुछ और पा लेता। क्योंकि दोस्तों जो मैं आपको दूंगा ना वो ऐतिहासिक होगा, और ये चीज़ मैं दावा करता हूँ यूट्यूब पर। अब मैं बात करता हूँ, और जो लोग मेरे नाम से पैसा कमा रहे हैं उनको कमाने दो, जो लोग मेरे नाम से मेरे फ़ोन बना रहे हैं उनको बनाने दो, या जो लोग मेरे नाम से मेरे व्यू उठा रहे हैं उनको उठाने दो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं अपने चैनल में किसी की भी बात नहीं करूंगा, बस मैं ये बात करूंगा कि दोस्तों Devratn Agrawal को अगर तुम जानते नहीं हो ना तो जान लो, क्योंकि asiatelecom एक ब्रांड है जो 2013 से पढ़ा रहा है और उसको पढ़ाने का ही एक्सपीरियंस 10 साल का, मुझे पढ़ाने का दोस्तों एक्सपीरियंस सिर्फ 10 साल का एक्सपीरियंस सिर्फ पढ़ाने का है। आप सोचो तो एज अ टेक्नीशियन क्या होगा, तो क्योंकि मैं एक एज अ टेक्नीशियन भी हूँ और एक टीचर भी हूँ, सो मुझे पता है हर चीज़ जो मैं पढ़ाता हूँ उसको मैं खुद प्रैक्टिकली चेक करता हूँ। कोई भी चीज़ मैं आपको कभी वैसे नहीं बोलूँगा कि ये देख लेना ये हो जाएगा या इलॉजिकल। सो मैं सारी चीज़ें आपको लॉजिकल फैक्ट के साथ ही बताऊंगा। सो दोस्तों आज हम बात करेंगे WTR में कहाँ वोल्टेज चेक करें, आज मैं बताऊंगा PFO में कहाँ चेक करें, APD modulator में कहाँ चेक करें, DRX में कहाँ चेक करें और SPDT में कहाँ चेक करें। सो ये वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आपके फायदेमंद की वीडियो है।
तो चलिए अब हम बात करते
हैं कि अगर बेसिकली आपके पास मैं फिलहाल मैंने देखो दोस्तों मैंने इस तरह का कंसेप्ट उठाया है कि मैं अभी एक मॉडल उठाऊंगा जैसे Redmi 8a। अब Redmi 8a अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा है, जो network no service की जिसमें प्रॉब्लम आ रही है। अगर दोस्तों अगर आपको no service आ रहा है तो आप इन इन पॉइंट पर ये वोल्टेज जरूर चेक करना, क्योंकि ये वीडियो डेडिकेट इसके लिए है। मैं कोशिश करूंगा वीडियो को छोटा बनाने के लिए, पर इन्फॉर्मेशन ज़्यादा दूंगा।
तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे
बात करेंगे यहाँ पर PFO voltage की, तो आपको सबसे पहला वोल्टेज PFO पे चेक करना है।
आप अगर बात करेंगे, नोटिस कीजिएगा, ये आपका यहाँ पर अगर मैं आईसी की बात करूंगा तो मैं आपको दिखा देता हूं, तो ये आपकी दोस्तों पीएफओ आईसी है, ठीक है। और इस आईसी में, और ये आपकी टू जी पीएफओ आईसी है, अगर मैं बात करूं ये आपकी टू जी पीएफओ आईसी है। इस आईसी पे आपको दो वोल्टेज चेक करने हैं और अगर आपने दो वोल्टेज चेक कर लिए तो इस आईसी की रिक्वायरमेंट पूरी हो गई है। हालांकि ऐसा नहीं है सिर्फ वोल्टेज चेक करना है, इस पर देखा जाए तो बहुत सारी सप्लाई है जो इंपॉर्टेंट है, जैसे एस पी, जैसे एस डाटा या एस क्लॉक की बात करें या C L data, C L clock, जो कि आर, जो, जो, जो कि R F F E data, जो कि R F F E data जिसको हम radio phone to phone data या radio phone to phone clock बोलते हैं, और उसके साथ भी बहुत ज़्यादा लोअर बैंड और आपके हाई बैंड और जो ये टी आर एक्स बैंड की लाइन है, ये सारी लाइन, और इसमें उसके अलावा भी बहुत सारी लाइन है, बट मैं उस लाइनों की भी बात नहीं करूंगा। ये डेडिकेट वीडियो के वोल्टेज पे बना रहा हूं। आप मुझे कमेंट करके बताइए, जितने कमेंट मिलेंगे उसी के तर्क पर मैं वीडियो बनाऊंगा, फिर मैं इसकी सप्लाईयों को भी बताऊंगा। फिलहाल आप इतना जरूर चेक कर लें कि आपको इसको वोल्टेज मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं। सो आप नोटिस कीजिएगा, अगर मैं यहाँ पर इन दो लाइन पे मुझे वोल्टेज चाहिए, एक मेरे को चाहिए वी आई ओ पर और एक मेरे को चाहिए यहाँ पर, आप नोटिस कीजिए जो मैं यहाँ पर देखूंगा एक बी बैट पर, तो दो जगह पे मुझे वोल्टेज चाहिए।
जो मुझे वोल्टेज मिलना चाहिए वो नोटिस कीजिए इस आई
और एक वोल्टेज आप अगर इस आईसी के पास इस कैपेसिटर में चेक कीजिएगा, ये यहाँ पर आपको 4 वोल्टेज आने चाहिए जो कि आपके बैटरी के वोल्टेज होंगे, जितना भी बैटरी का होगा, अगर 3.7 होंगे तो 3.7 आएंगे, और कैपेसिटर पर 1.7 वोल्टेज देखने को मिलेगा।
तो आपको इस और एक वोल्टेज आप
तो आपने इन दो कैपेसिटर पे पीएफओ के एक इनपुट वोल्टेज चेक करना है जो कि है एक 4 वोल्टेज है 1.7। अगर यहाँ पे 1.7 वोल्टेज ना आए दोस्तों तो यहाँ पर आप अलग से, तो यहाँ पर आप अलग से एक जंपर मार सकते हैं 1.7 वोल्टेज का। बेसिकली ये 1.8 वोल्टेज होते हैं जो कि 1.7 पॉइंट समथिंग 9 समथिंग ऐसा वोल्टेज आते हैं। सो आप यहाँ पर जंपर मार सकते हैं। ये वोल्टेज दोस्तों ऑन होने के बाद ऑफ होने तक आएंगे और ये वाला वोल्टेज आपका बैटरी लगाने के बाद ही आ जाएगा, क्योंकि ये बी बैट या वीपीएच के वोल्टेज होते हैं जो कि हम सिस्टम के वोल्टेज मानते हैं। मतलब या तो डीसी टू डीसी इसको कन्वर्ट करके देती है जिसको बीपीएच बना देती है, और बी बैट के वोल्टेज जो बैटरी लगाने के बाद आ जाते हैं, ठीक है। सो ये हो गया हमारा पहला, तो ये पीएफओ हमारा डन हो गया दोस्तों। अब इसके बाद अगर आप डब्ल्यूटीआर के वोल्टेज चेक कर रहे हैं और आप देखना चाहते हैं कि डब्ल्यूटीआर में वोल्टेज मेरे कहाँ आएंगे, तो नोटिस कीजिएगा डब्ल्यूटीआर में दोस्तों मैं सबसे पहले यहाँ पर आपको पीडीएफ में बताना चाहता हूँ कि आप डब्ल्यूटीआर में इन तीन जगह पे वोल्टेज देखिएगा। एक यहाँ पर 35 नंबर के पैड पर, मैं इसके कलर चेंज कर देता हूँ, एक यहाँ पर 35 नंबर के पैड पर, एक यहाँ पर 25, एक 30 और अगर एक बात करूंगा 17। सो आप अगर डब्ल्यूटीआर के वोल्टेज देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिएगा ये तीनों पैड आगे जाकर ज्वाइंट हो रहे हैं, और ये आगे जाके किस तरह से ज्वाइंट हो रहे हैं, एक रजिस्टर के थ्रू। और ये रजिस्टर जो है ये तीनों के तीनों जीरो ओम्स के हैं जो आगे जाके मिल रहे हैं, और जहां पर 0.9 या 1.0 वोल्टेज आ रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर 0.9 1.0 वोल्टेज आपको मिलना चाहिए। ये वोल्टेज आपको ध्यान रखिएगा ऑन होने के बाद सिम लगाने के बाद चेक करना है, ठीक है।
और दूसरा वोल्टेज आपको ये चेक करना है और यहाँ पर आपको 1.8 वोल्टेज मिलेगा। सो ये वोल्टेज भी आपको चेक करना है। तो बेसिकली WTR में हमें दो वोल्टेज चेक करना है, कहाँ पर ये वोल्टेज मुझे मिलेंगे अगर मैं इसकी बात करूंगा। सो मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर। तो वो जो तीन रजिस्टर हैं और वो जो एक चौथा रजिस्टर है जिस पर 1.8 मिलेगा, यहाँ पर कहाँ मिलेंगे, ये फोटो खींच लीजिएगा। तो मैं इसको थोड़ा सा इसको मैं चौड़ा करूंगा, नोटिस कीजिए यहाँ पर। तो ये मेरे को जो देखने को मिलेगा वोल्टेज वो यहाँ पर देखिए, तो ये बेसिकली ये आप नोटिस कीजिए, तो ये रजिस्टर पे मुझे वोल्टेज देखने को मिलेगा। और इस रजिस्टर पर आपको चेक करना है 0.9 और 1.0 वोल्टेज, ध्यान देना 0.9 और 1.0 वोल्टेज। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर और इस रजिस्टर में अगर मैं बात करूंगा दोस्तों यहाँ पर, ओके, इस रजिस्टर में मैं देखूंगा तो मुझे यहाँ पर 1.8 वोल्टेज देखने को मिलेंगे। सो बेसिकली इन तीन रजिस्टर में जो कि आपका Redmi का 8A है, आप ध्यान देना ये आपका WTR IC है, तो इन तीन रजिस्टर में आपको तीनों रजिस्टर पे 1.8 वोल्टेज आना चाहिए दोनों ओर। आप अगर यहाँ भी चेक करेंगे और यहाँ भी चेक करेंगे, यहाँ भी चेक करेंगे, यहाँ, यहाँ और यहाँ, दोनों ओर 1.8 आना चाहिए क्योंकि ये सीरीज कंडीशन में लगा है। सो, इसका मतलब ये समझ लेना कि WTR के वोल्टेज भी ओके है, नहीं है तो इस WTR के वोल्टेज के लिए काम करना, पहले इस IC को निकालना, इसको रिवॉल्व करना, और अगर नहीं हुआ तो इसको रिप्लेस करना, उसके बाद इसकी इस लाइन को चेक करना, जिसके लिए मैं अगला वीडियो बनाऊंगा कि अगर इसके वोल्टेज मिसिंग होते हैं तो उसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी सप्लाइयाँ चेक करनी पड़ती हैं जिसमें हम RFFE data या बहुत सारी ऐसी सप्लाइयाँ होती हैं जिसकी वजह से वोल्टेज सस्पेंड हो जाते हैं। ठीक है, तो एक ये चेक कर लेना। अगर मैं बात करूं, आपने फोटो खींच ली होगी, नहीं खींची है तो वीडियो को बैक करके खींच लेना। अब WTR के बाद जो IC आती है DRX, जिसको हम डाइवर्सिटी रिसीविंग कहते हैं। दोस्तों इसके लिए मैंने बहुत अच्छी एक आपको वीडियो बना के दिया था, जो आप इसके पहले मेरे चैनल पे देख सकते हैं, तो वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, जिसमें डाइवर्सिटी DRX क्या काम करती है। सो फिलहाल DRX पे जो वोल्टेज आपको चेक करना है दोस्तों, तो यहाँ पर नोटिस कीजिएगा, इस IC को मैंने बहुत ईमानदारी के साथ में यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपको इस IC पर चेक करना है तो फिलहाल मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पर जो हमें इस VDD और VIO दो वोल्टेज हम यहाँ पर चेक करते हैं, तो एक नोटिस कीजिए, एक VDD एक VIO, मतलब एक 2.8 और एक 1.8। सो दो वोल्टेज आपको इस DRS पे यहाँ पर मिलना चाहिए, जो कि आपको कहाँ मिलेंगे, तो देखो इसके इस, ये आपकी DRX IC है, इस IC के इस वाले पार्ट में आपको 2.8 और इस वाले पार्ट में 1.8। अब एक्चुअल आपको कहाँ मिलेंगे, तो इसकी फोटो खींच लो भाई, तो एक्चुअल आपको यहाँ पे मिलेंगे। जो आपका ये DRX है, ध्यान रखना ये आपका WTR है। देखिए मैं इसको इस तरह से कलर में डाल देता हूँ, ये आपका WTR है। इस WTR के जस्ट ऊपर यहाँ पर ये आपका DRX IC लगी हुई है। तो इस IC पे ध्यान दीजिएगा, ये पहला कैपेसिटर यहाँ पर 2.8 आना चाहिए और ये दूसरा कैपेसिटर यहाँ पर आपका 1.8 वोल्टेज आना चाहिए। सो ये ध्यान रखिएगा, अगर ये नहीं आ रहे हैं तो आपको इसी वोल्टेज के लिए आपको काम करना है और आपका जो No service है या आपके जो network नहीं आ रहे हैं, लो network पे काम कर रहे हैं, सो आपको DRX IC को एक्टिवेट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों। सो ये बात ध्यान रखिएगा।
तो दोस्तों अगला चलिए।
तो है SPDT high band, जिसको हम सिंगल पोल डबल थ्रो एक आईसी बोलते हैं, जो एक स्विचर आईसी होती है, जो इस सिग्नल को, जो दो सिग्नल को इन कराती है। और इसके बारे में भी मैंने DRX IC DRX supply में बताया है, DRX के वीडियो में बताया है, आप इसमें देख सकते हैं। इसके लिए मैं खास तौर पे एक वीडियो और बनाने वाला हूँ। सो अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूं तो नोटिस कीजिएगा, अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूं तो आपको यहाँ पर कहाँ पर चेक करनी है, तो दोस्तों ये हाई बैंड के लिए है, ठीक है। तो ये हाई बैंड के लिए सबसे पहले आप नोटिस कीजिएगा, आपको यहाँ पर कहाँ देखने को मिलेगा। तो इस आईसी पर ना एक्टिवेशन के लिए यहाँ पर 2.8 वोल्टेज यहाँ पर आते हैं, ठीक है, इस आईसी पर। तो आप क्योंकि यहाँ पे दो इन होकर एक निकलता है बेसिकली और एक सीपीयू के लिए जाता है, कॉमन है। सो आपको इस कैपेसिटर पे यहाँ पर 2.8 वोल्टेज चेक करना है, जो कि देखो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, मैं आपको इस आईसी को दिखाना चाहता हूँ। तो ये आईसी आपको Redmi के 8A में कहाँ मिलेगी, तो ये आपका DRX IC है, ठीक है, ये आपका DRX IC है और इस DRX IC के जस्ट यहाँ पर ये आईसी यहाँ पर यूज की गई है और ये कैपेसिटर है जहां पर मैं बोल रहा हूं और यहां पर आपको चेक करना है 2.8 वोल्टेज। सो ये दिमाग में ध्यान रखिएगा, सिम लगाना है, फोन को ऑन रखना है और इस कैपेसिटर के एक छोर पे आपको इतना वोल्टेज चेक करना है। अगर ये आ रहा है तो ये आईसी भी एक्टिवेट है, मतलब हाई बैंड की स्विचिंग हो रही है और स्विचिंग होकर वो आपके WTR को रिसीविंग कर रहा है, जिसको हम बैंड बोलते हैं। क्योंकि दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये वाला आपका टूट गया या ये पतरा निकालते समय ये वाला ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि ये हाई बैंड को स्विच कर रहा है और अगर ये वाला टूट गया तो आपका No service पे साइड जा सकता है या आपका 4G काम करना बंद कर देगा, मतलब आपका सारे network आएंगे पर 4G आपका नहीं आएगा। तो ये कई बार क्या हो सकता है, ये पतरा निकालते समय ये आईसी ब्रेक हो जाए या किसी टेक्नीशियन ने इस पर छेड़छाड़ कर दी हो, तो ये भी इस पर हो सकता है, ठीक है। सो ये ध्यान रखिएगा। अब अगली आईसी बता, अगली जो आईसी है वो भी SPDT है, पर यहाँ पे मिडिल बैंड के लिए है, मिड बैंड। तो ये भी एक स्विचर है। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर भी आपको वोल्टेज देखने को मिलेंगे। सो 2.8 वोल्टेज यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। ये आईसी यहाँ लगी हुई है जिसमें ये वाला कंपोनेंट है। और अगर आप रियल बॉडी की बात करेंगे Redmi का 8 है, तो ये कहाँ है मैं फिर से बताना चाहता हूँ, ये कंपोनेंट। तो यहाँ पर आपको ये देखो, ये PFO लगा हुआ है 2G वाला, तो इस 2G वाले PFO के पास में आपको ये देखना है जिस पे आपको ये मिलेगा। और बेसिकली यहाँ आपको ये चेक करना है दोस्तों कि आपको यहाँ पर ये वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और यहाँ जो वोल्टेज चेक करना है, यहाँ पर आपको 2.8 वोल्टेज चेक करना है। ये स्विचर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये मिड बैंड का स्विचर है और अगर ये ख़राब हो जाएगा या टूट जाएगा या इस पर ये वोल्टेज नहीं आएंगे तो भी आपका हो सकता है कि सेट पर वो जो no service आए या आपके जो प्राइमरी, क्योंकि ये PRX के लाइन का है तो आपका हो सकता है कि no service आए। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट IC है, इस पर इसके बारे में ध्यान रखिएगा, इसकी फ़ोटो खींच लीजिएगा तब कि जब भी, भी आपके पास रेडमी का 8A आए, आपको खास तौर पे इस कॉम्पोनेंट पर सेट को चालू करना है, सिम लगाना है और यहाँ पर आपको 2.8 वोल्टेज बनने चाहिए। ये है APT modulator जिसको हम एवरेज पावर ट्रैकिंग कहते हैं, और ये है आपका 4G और 3G PFO IC। सो अगर मैं बात करूँ इन ICO के बारे में तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ये मॉडुलेटर बताता हूँ। तो दोस्तों इस कैपेसिटर पे अगर मैं बात करूँगा आपको मिलेगा यहाँ पर 4 वोल्टेज जो कि यहाँ पर VPH आएगा, ठीक है। सो इस कैपेसिटर पे आपको 4 मिलना चाहिए, नहीं तो इस IC पे इनपुट नहीं जाएगा। और इस क्या वाले कैपेसिटर पे आपको 1.8 वोल्टेज मिलना चाहिए क्योंकि एक VIO का लाइन है और अगर ये VIO line नहीं मिलेगी तो भी आपका network में आपका हो सकता है या तो 4G काम ना करे या no service आए। और दोस्तों ये कैपेसिटर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर ये शॉर्ट हो गया, ये लीकेज हो गया तो हो सकता है कि आपका फ़ोन ऑटो पोर्ट बनाए और फ़ोन डेड हो जाए, क्योंकि ये जो 1.8 की लाइन है हो सकता है MMC और बाकी जगह पर भी जा रही हो, ठीक है। अब अगर मैं बात करूंगा ये वाला जो कैपेसिटर है दोस्तों, इस वाले कैपेसिटर में आपको जो वोल्टेज मिलेंगे वो एक वोल्टेज से लेकर 4 वोल्टेज के बीच में मिलेंगे, क्योंकि ये आउटपुट वोल्टेज है। इस वोल्टेज को हम VPA मतलब वोल्टेज पावर फॉर पावर एम्पलीफायर बोलते हैं। सो ये आपको चेक करना है। आप नोटिस कर लेना, जहां जहां मैंने बनाया है वहां वहां फोटो खींच लेना, ठीक है। अब मैं बात करूंगा PFO के 4G वाले सेक्शन में। सो आपको ये वाला कैपेसिटर में दोस्तों सबसे पहले 1.8 वोल्टेज चेक करना है। ये वाला भी VIO है। अगर मान लो ये वाला 1.8 वोल्टेज नहीं आता है, कौन सा, ये वाला, तो आप इस कैपेसिटर से उठाकर इस कैपेसिटर पे जंपर मार सकते हो। ध्यान देना, इस कैपेसिटर को उठाकर इस कैपेसिटर पे जंपर मार सकते हो। तो ये कोई नहीं बताता है, सारी चीज़ है, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है ना। जितना पता होगा उतना नॉलेज देंगे, पर asiatelecom खुल के नॉलेज देगा क्योंकि वो इससे भी ज़्यादा आपको देने क्लास में देने के लिए बुला रहा है। भाई आइए और बिल्कुल जितना सीख सकते हैं। मैं तो चाहता हूँ मेरे वीडियो से आप फ़ोन बनाएं और उसके बाद आपको लगेगा नहीं सर मुझे तो और सीखना है, तो भैया क्लास ज्वाइन करना। और ये सस्ते वस्ते के चक्कर में मत पड़ना, क्योंकि जितने ने सस्तों के चक्कर में पड़ा है ना, उन्होंने या तो मोबाइल रिपेयरिंग से नमस्ते हो गए हैं, या तो भैया वो ज़िंदगी भर फिर ज़िंदगी भर रोते रहे हैं। तो ये दिमाग में रखना, ठीक है। सो, दोस्तों यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है, यहाँ पर भी आपको 4 वोल्टेज देखने हैं। ये VPH की लाइन है, तो ये फोटो खींच लेना है यहाँ पर। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर जो आपको ये लाइन देखने को मिल रही है दोस्तों, ये लाइन इस लाइन का आउटपुट है। तो बेसिकली यहाँ पर जितना भी वोल्टेज बनेगा वो आपको इस लाइन पर लेके जाएगा, क्योंकि ये लाइन आपकी VPA की लाइन है।
सो दिमाग में रखना यहाँ पर वोल्टेज बनना जरूरी है। अगर यहाँ पर कोई भी वोल्टेज नहीं बन रहा है तो आपका 4G network काम नहीं करेगा। सो आपको यहाँ से लेकर यहाँ पर एक जंपर मारना पड़ेगा और आपको अगर यहाँ पर और वोल्टेज नहीं बन रहा है तो आपको इस आईसी पे काम करना पड़ेगा और इसके इनपुट दोनों वोल्टेज चेक करने पड़ेंगे, 1.8 और 4 वोल्टेज। सो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको बताने की कोशिश की है, जिसमें मैंने आपको कौन कौन सी आईसी क्लियर की है। अगर मैं बात करूँ एपीटी मॉडुलेटर या मैं बात करूँ पीएफओ, और अगर मैं बात करूं एसपीडीटी, जिसकी हम बात करेंगे, एसपीडीटी मतलब जो हमारा single single pole double throw एक आईसी है। और अगर उससे पहले हम बात करेंगे एसपीडी हाई बैंड, उससे पहले मैंने आपको बताया डब्ल्यूटीआर, उसके पहले मैंने आपको बताया पीएफओ। और दोस्तों ये सारी चीज़ें आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना कि कैसे लगी हैं, और आई होप कि आपने इन सब की फ़ोटो खींच ली हो। पर्टिकुलर वोल्टेज की जानकारी मैंने दी है और ले दे के network में यही कोशिश की है कि आपको जो इंपॉर्टेंट वोल्टेज हैं उनको मैं आपको बताऊं कि आपको ये सारे इंपॉर्टेंट वोल्टेज चेक करना है। सो डब्ल्यूटीआर में यहाँ पर वोल्टेज चेक करना है, पीएफओ में मैंने आपको वोल्टेज बताया, दोनों पीएफओ में बताए, उसके एपीटी मॉड्यूलेटर में बताए, उसके डीआरएक्स में बताए, डीआरएक्स की स्विचिंग आईसी में बताए और आपके पीएफओ की स्विचिंग आईसी में बताए, मतलब दो एसपीडीटी में बताए। सो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसा लगा ये वीडियो बताएगा जरूर। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जो आने वाला है ना वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। आप सोचोगे कि एक इंस्टीट्यूट है ऐसा वीडियो कैसे डाल सकता है, तो वो आपको कमाल का लगने वाला है क्योंकि आप बहुत कुछ सीखने वाले हो। सो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने लोगों के साथ शेयर करना, क्योंकि भाई घर में बैठ रहे हो, फ्री में सीख रहे हो। जिस दिन क्लास में आओगे उस दिन लगेगा कि अब तक मैं घर में बैठ के अपना टाइम वेस्ट कर रहा था। क्लास में आने के बाद ना अपने मार्केट में नाम बदल दोगे, इस बात का दावा करता हूं। और चार दिन का इतना बढ़िया आपको सिक्योर रखता हूं कि आप कभी भी यहाँ आएँ और चार दिन के लिए तो भूल जाएं कि भाई मेरे पैसे सिक्योर हैं, और ये विश्वास मैं दिलाता हूँ।
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।